Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज हम आपको टू थ्री ईयर बेबी के लिए बहुत ही प्यारा सा टॉप और plazo बनाना सिखा रहे हैं। ये हमारी फुल Dress 1.5 मीटर क्लॉथ में बनकर तैयार हो गई है। आइए वीडियो शुरू करते हैं। करते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हमने दो पीस ले लिए हैं, जिसकी लेंथ 20 इंच है और चौड़ाई में ये 25 इंच है। ये देखिए, चौड़ाई में ये 25 इंच है। अब हम इसको यहाँ से उठाते हुए डबल कर लेते हैं। फोर लेयर यहाँ पर इसकी हो गई हैं। शोल्डर हमें इसका 4.5 इंच रखना है। आर्म होल की लेंथ हमें इसकी 4.5 इंच रखनी है। ऐसे करते हुए हम सीधा निशान इस पर लगा देते हैं। चेस्ट की चौड़ाई हमें यहाँ से इसकी सेवन इंच रखनी है। अब हम इसमें गोलाई कर देते हैं। नेक की चौड़ाई यहाँ से हमें टू इंच रखनी है। ऐसे करते हुए हम निशान लगा लेते हैं। लंबाई में हमें इसको थ्री इंच रखना है। अब हम इसमें गोलाई कर लेते हैं और इसको मिला देते हैं। यहाँ से यहाँ तक हमें इसको ऐसे करते हुए निशान लगा देना है। नीचे तक हमने ये निशान लगा दिया है। अब हमें इसमें 1.5 इंच की गोलाई कर देनी है, जिससे साइड का ये हिस्सा इसका लटकता नहीं है। अब हम इसकी यहाँ से कटिंग कर देते हैं। फ्रेंड्स, इसके बारे में कुछ पूछना हो तो आप हमें कमेंट्स करके पूछ सकते हैं। और हमारी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अब यहाँ से भी हम इसको कटिंग कर लेते हैं। इस जगह से हम हल्का सा ढालदार इसको कट कर देते हैं, जिससे ये शोल्डर पर से लटकता नहीं है, क्योंकि शोल्डर हमारे ढालदार होते हैं। नेक भी हम इसका कटिंग कर लेते हैं। ये देखिए, यहाँ पर दोनों पीस हमारे कट कर तैयार हो गए हैं। एक पीस हम इसमें से अलग कर देते हैं और एक पीस में से टू नेक, टू इंच का हम बैक नेक कट कर लेते हैं, जिससे बेबी को पहनाने में इसमें आसानी रहती है। अब हमने ये स्ट्रिप ली है, जिसकी चौड़ाई टू इंच है और लेंथ में ये थ्री इंच है। बीच से टू इंच हम इसको कट कर देते हैं और यहाँ पर रख कर इसको लगा देते हैं। अब यहाँ पर हमें बीच में इसके इलास्टिक के लिए निशान लगाना है। नाइन इंच हम इलास्टिक के लिए इस पर निशान लगा देते हैं। हमें ये निशान दोनों पीस में लगाना है, फ्रंट में भी और बैक में भी। अब इन निशानों को हम ऐसे करते हुए बिल्कुल सीधा मिला देते हैं। ये हमने बैक पीस पर अपने निशान लगा लिया है। अब हम अपना फ्रंट पीस लेते हैं और इस पर भी हम ऐसे ही निशान लगा देते हैं। लेंथ में हमें इसको नाइन इंच का लेना है।
ऐसे ही इस जगह से भी हमें नाइन इंच पर निशान लगा लेना है। अब यहाँ से हमें इस निशान को मिला देना है। बैक और फ्रंट पीस के दोनों निशान हमारे बिल्कुल बराबर लगकर तैयार हो गए हैं। ये हमने आर्म होल में और नेक में लगाने के लिए रेब की पाइपिंग ली है, जिसकी चौड़ाई वन इंच है। फ्रेंड्स, पाइपिंग हमारी फुल रेब की होनी चाहिए। अब सबसे पहले हम यहाँ पर अपना बैक नेक स्टिच कर लेते हैं। पट्टी को हम यहाँ पर Frock के सीधी साइड पर रखते हैं और ऐसे करते हुए हमें इसमें सिलाई लगा लेनी है। अब बीच के हिस्से से इसको हमें दूसरी साइड पर पलट लेना है। अब नीचे के हिस्से पर इसमें हमें बीच में हल्का सा कट लगाना है। कट लगाते समय ध्यान रखें कि इसकी सिलाई कटे नहीं। अब हम इसको नेल से प्रेस कर लेते हैं और बैक साइड में मोड़ लेते हैं। अब इसको अंदर की साइड को फोल्ड करते हुए हमें इस पर एक सिलाई लगा देनी है। आप इस तरीके से किसी भी चीज़ में पट्टी लगाएंगी तो आपकी पट्टी बहुत फिनिशिंग के साथ तैयार होगी। फ्रेंड्स, इसी तरह के काफ़ी प्यारे प्यारे से डिज़ाइन की वीडियो हमने अपने चैनल पर बेबी के हर साइज़ की अपलोड की हुई है। आप चैनल पर से वीडियो देख सकते हैं, जिसमें हमने कटिंग और stitching भी इसकी बताई हुई है। ये देखिए पट्टी यहाँ पर हमारी कितनी प्यारी सी फिनिशिंग के साथ बनकर तैयार हो गई है। अब हम अपना दूसरा पीस लेते हैं और दोनों शोल्डर मिला लेते हैं। फ्रंट शोल्डर पर हमें हमेशा डबल सिलाई लगानी चाहिए, जिससे जब हम इसके आर्म होल में पाइपिंग या नेक में पाइपिंग लगाते हैं तो इसे ये साइड से उधड़ते नहीं हैं। डबल सिलाई हमने यहाँ पर लगा ली है। अब हम इसमें आर्म होल में पट्टी लगा लेते हैं। पट्टी को हमें अंदर की साइड को फोल्ड करना है, इसीलिए हमें इसको ढीला छोड़ते हुए लगाना है। सब जगह से हमें इसको बराबर ढीला छोड़ना है, कहीं से भी हमें इसको खींचना नहीं है। पाइपिंग हम खींच कर लगाते हैं और अंदर की साइड को फोल्ड करने वाली पट्टी ढीली छोड़ते हुए लगाते हैं। अब हमें इसमें अंदर की साइड हल्के हल्के से कट लगा लेने हैं, जिससे ये पलट पट्टी पलटने में बहुत ज़्यादा आसान हो जाती है। अब हम इसको अंदर की साइड को फोल्ड कर लेते हैं और इसके किनारे पर एक सिलाई लगा लेते हैं। पूरी पट्टी पर हम इस पर ऐसे ही सिलाई लगा लेते हैं। ये हमारी पट्टी यहाँ पर लगकर तैयार हो गई है। अब हमें इसको एक बार और अंदर की साइड को फोल्ड करके इस पर फाइनल सिलाई लगा देनी है।
इसी तरीके से यहाँ पर हमें अपनी दूसरी पट्टी भी लगा लेनी है। ये देखिए कितनी प्यारी सी ये पट्टी लग गई है। दूसरे आर्म होल में भी हमें अपने ऐसे ही पट्टी लगानी है और नेक पर भी हमें अपने ऐसे ही पट्टी लगाकर तैयार कर ली है ये हमने। अब हमें इसमें यहाँ पर इलास्टिक लगानी है। बैक और फ्रंट साइड के लिए हमें दो इलास्टिकें ले लेनी है अलेवन इंच की। सबसे पहले हम इलास्टिक को यहाँ पर साइड में सिलाई लगा देते हैं। डबल करते हुए इसके ऊपर सिलाई लगानी है ताकि जब हम इसको खींचें तो ये खुले नहीं। अब दूसरी साइड में भी हमें इसके ऐसे ही सिलाई को यहाँ पर लगा देना है। दोनों सिलाई यहाँ पर हमने लगा दी है। अब ये देखिए हम इसके बीच में सिलाई लगा लेते हैं और दूसरी साइड से इसको खींचकर बिल्कुल बराबर कर लेते हैं। इससे हमारी इलास्टिक सब जगह से बिल्कुल बराबर खींचती है, जिसमें इसमें प्लेट भी बहुत ज़्यादा अच्छी आती है। ये देखिए फ्रेंड्स, इलास्टिक पर सिलाई हमारी लगकर तैयार हो गई है। दूसरी साइड के पीस पर भी हमें ऐसे ही सिलाई लगा लेनी है। हमने दोनों साइड में इलास्टिक लगा ली है। अब हम इसमें साइड में फिटिंग की सिलाई लगा लेते हैं। ये देखिए यहाँ से हमारी इलास्टिक दोनों बिल्कुल बराबर आई है। यहाँ से हम इसको निकाल लेते हैं। अब दूसरी साइड से भी हम ऐसे ही इलास्टिक पर साइड में फिटिंग की सिलाई लगा लेते हैं। अब हम इसका घेरा नीचे की साइड से फोल्ड कर लेते हैं। फ्रेंड्स, नीचे का घेरा आप बेबी को Frock पहनाकर उसके हिसाब से भी थोड़ा सा कम या ज़्यादा फोल्ड कर सकती हैं। जितनी आपको लेंथ में Frock अच्छी लगती हो आप इतना ही घेरे को फोल्ड कर लीजिए। चार ये देखिए फ्रेंड्स, ये दो पीस हमने plazo के लिए लिए हैं जिसकी लेंथ 23 इंच है और चौड़ाई में ये 18 इंच है। अब हम इसको यहाँ से फोल्ड करके रख लेते हैं। फोर लेयर यहाँ पर इसकी हो गई है। आसन की चौड़ाई हमें यहाँ से टू इंच रखनी है और लेंथ में हमें इसको टेन इंच रखना है। ऐसे करते हुए हम यहाँ पर सीधा निशान लगा लेते हैं। अब यहाँ से हम नीचे की साइड से इसको चकोर कर लेते हैं। आसन में हमें गोलाई कर लेनी है। मोहरी की चौड़ाई यहाँ से हमें टू इंच कम कर देनी है। इस निशान को हम ऊपर तक ऐसे करते हुए मिला लेते हैं। अब हम इसकी कटिंग कर देते हैं।
ऊपर का आसन भी हमें ऐसे ही इसका निशान पर कटिंग कर देना है। ये देखिए यहाँ पर ये हमारा plazo कटकर तैयार हो गया है। नीचे की मोहरी का हमें वन इंच पर यहाँ पर निशान लगा लेना है। इसको ऐसे करते हुए हम सीधा कर लेते हैं। ऊपर इसको यहाँ से फोल्ड करना है हमें। यहाँ से आसन पर से नेफे के लिए हमें 1.5 इंच पर निशान लगा लेना है और इस निशान को ऐसे करते हुए यहाँ से हमें मिला देना है। अब इस साइड में से भी हमें नीचे की मोहरी वन इंच पर ऐसे करते हुए निशान लगा देना है। आसन पर से भी हमें नेफे पे से भी ऐसे ही निशान लगा देना है। नीचे की मोहरी हमें ऐसे करते हुए फोल्ड कर लेनी है और ऊपर का नेफा भी फोल्ड करना है। अब यहाँ पर हमने plazo के दोनों आसन मिलाकर रख लिए हैं। ये देखिए, अब यहाँ पर ऐसे करते हुए हमें इस पर सिलाई लगा देनी है। एक सिलाई सबसे पहले हम आसन में अंदर की साइड में लगा लेते हैं। अब हम इसमें आसन में हल्के हल्के से कट लगा लेते हैं। कट लगाते समय ध्यान रखें सिलाई हमारी कटे नहीं। अब यहाँ से हम इसको ऐसे कर लेते हैं और जिस साइड में हमें सिलाई लगानी है उसी के नीचे अंदर के साइड के फैब्रिक को कर देते हैं यहाँ पर और इसके ऊपर किनारे पर एक सिलाई लगा लेते हैं। इसके बराबर में एक सिलाई यहाँ पर हमें और लगा लेनी है। दो सिलाई यहाँ पर आसन पर हमने लगा दी है। अब हम इसको यहाँ से डबल कर लेते हैं। यहाँ पर भी एक सिलाई हम इस पर लगा लेते हैं। दोनों आसन पर हमने यहाँ पर सिलाई लगा ली है। अब नीचे की मोहरी को हम फोल्ड कर लेते हैं। जहाँ से हमने निशान लगाया है मोहरी वहीं से ही हमें फोल्ड करनी है इसकी। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ से मोहरी हमने फोल्ड कर ली है। अब दूसरे plazo की मोहरी भी हमें यहाँ पर ऐसे ही फोल्ड कर लेनी है। दोनों plazo की मोहरी हमने इस यहाँ पर फोल्ड कर ली है। अब हम इस पर किनारे पर एक सिलाई लगा लेते हैं।
ये देखिए, मोहरी को हमने यहाँ से तैयार कर लिया है। अब हम यहाँ से दोनों पीस को अपने मिला लेते हैं और इसके ऊपर सिलाई लगा लेते हैं फिटिंग की। फ्रेंड्स, आप plazo की मोहरी को चौड़ाई में थोड़ी ज़्यादा सिलाई लगाकर कम भी कर सकते हैं और इतनी भी रख सकते हैं। अब हम इसको दूसरी साइड को मोड़ लेते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हमारी साइड की फिटिंग की सिलाई लग गई है। अब इस साइड में भी हमें फिटिंग की सिलाई, एक सिलाई और इसके ऊपर लगा देनी है। ये यहाँ पर हमारा नेफा है जो हमने निशान लगाया हुआ है। हमें इसको यहाँ से फोल्ड कर लेना है। एक बार हम इसको लास्टिक से भी माप लेते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, नेफे को यहाँ से हमें मोड़ कर ऐसे फोल्ड कर लेना है और दो इंच का यहाँ से हमें छोड़ देना है अंदर की साइड लास्टिक डालने के लिए। ये हमने यहाँ पर सिक्सटीन इंच की लास्टिक ली है इसमें डालने के लिए। लास्टिक को हम पिन में पिरो लेते हैं और नेफे में अंदर की साइड को डाल देते हैं। दूसरी साइड को लास्टिक को हमें यहाँ से निकाल लेना है। अब लास्टिक को हम एक दूसरे के ऊपर रखते हुए इस पे दो से तीन सिलाई यहाँ पर लगा देते हैं। अब हम इसको खींचकर बराबर कर लेते हैं। यहाँ पर हमें इसके किनारे पर एक सिलाई इस पर लगा देनी है। ये देखिए, खींचकर हमने लास्टिक को बराबर कर लिया है। अब हम इलास्टिक के बीच में एक सिलाई लगा देते हैं, जिससे ये अंदर की साइड से मुड़ती नहीं है लास्टिक, ऐसे ही हमेशा सीधी रहती है। ये देखिए फ्रेंड्स, लास्टिक पर सिलाई हमने लगा दी है। कितना प्यारा सा यहाँ पर ये हमारा, ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर ये हमारा प्यारा सा plazo बनकर तैयार हो गया है। ऊपर की साइड हमने इसमें लास्टिक डाल दी है और इसी के साथ हमने इसका टॉप बनाया है। ये देखिए, बैक साइड में हम इसमें आई हुक कर लेते हैं, बीच में हमने लास्टिक डाल दी है जिससे बेबी के फिटिंग इसकी बहुत ज़्यादा प्यारी आती है। फुल Dress यहाँ पर ये हमारी बनकर तैयार हो गई है। फ्रेंड्स, हमारी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए नए डिज़ाइन के साथ, तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड्स।